हेलो एवरिवन आज मैं कुछ पेपर कैसे अटेम्ट करना है इससे रेलेटेट कुछ बताने चाहता हूँ तो सबसे पहला पॉइंट जो हमें याद रखना है पेपर अटेम्ट करते डाइंट कि हमारे माइंड में एक फ्रेमवर्क बनना चाहिए कोई भी कोशन हम पढ़ रहे हैं तो उसमें हमें उसकी डिफिकल्टी लेवल का अंदाजा होना चाहिए जैसे हमें पता है ये बात कि कोशन जो आएंगे वो सब भी एक लेवल के नहीं होगे को टॉफ होगा को इसी होगा तो हमें तीन लेवल में बाइफर्केट करना है पढ़ते साथ ही कोशन को सबसे पहला लेवल वन वह वाले कोशन है जो हम पहले देख चुके है इनका पढ़ते टाइम ही हमको दिमाग में पाथ फ्लो वन जा रहा है तो यह लेवल वन के कोश्चन हो गए फिर पढ़ते टाइम हो सकता है कुछ थोड़ासा ऐसा कोश्चन हो जो हमने देखा हो लेकिन हम कॉंफिडेंट नहीं हो कि हाई हमसे होगा तो उसको लेवल तू में कौन से जिनको हमने पता अपीर में नहीं की कैसे जाना है मतलब टाइम होगा तो करद होगे अगर पेपर नहीं होतां तो वो उन्रेट परसंट तुम करद होगे लेकिन उस पॉंट ऑफ टाइम पर तुम्हें पाथ फ्लो नहीं है तुम्हें कुछ लिख वख के देखना पड़ेगा तब तुम्हें समझ में आएगा वैसे कोश्चन है लेवल टू के वह लगपक 30% कोश्चन होंगे ठीक है similarly जो तीसरा लेवल है वह होगा कि तुम्हें देखा तुमने पड़ा तुमने लगा कि आरेसाथ ना तुमने कोश्चन देखा है कभी और ना ही मिरे को इस टाइम पर कुछ समझ आ रहा है कि इसमें दिमाग लगाऊंगा मैं तो कुछ मेरे से बनीगा लेवल 3 का कुश्चन मतलब कि तुमने ना देखा है ना तुमसे बनेगा ठीक है लेवल 1 का कुश्चन वो जो तुमने देखा है और तुमसे बनेगा 100% शूर हो तुम पड़ते साथ ही तुमने जज्जमेंट कर लिया लेवल 2 का question जो तुमने देखा है लेकिन तुम पूरी तरह शेवर नहीं होगी यह मेरे से तुरंद बनी जाएगा और लेवल 3 का question ना तुमने देखा है और ना तुमसे बनीगा तो लेवल 1 के questions लगभख 50% होंगे हर दूसरा question लेवल 1 का question हो सकता है ठीक है? लेवल 2 के question 30% होंगे तकरीवन यानि हर तीसरा question लेवल 2 का हो सकता है और लेवल 3 के question लगभख 20% होंगे यानि कि हर पांचवा question लेवल 3 का हो सकता है तो सबसे पहले हमको question पर दे टाइम यह practice करनी है इस consciousness को बढ़ाना है कि हम bifurcate कर पा रहे हैं तीन लेवल में से कि कौन से लेवल का question है ठीक है? उसके बाद जैसी हमने question को पर दे टाइम में यह anticipate करना है कि वो particular question किस लेवल का है और जैसी anticipation हुआ कि अगर वो level 1 का है तो उसको तुरंट attempt करके answer को tick लगा दो ठीक है? तो यह पहला point कि हमें bifurcate करना आना चाहिए कि हमने जैसे ही question पड़ा runtime में जो हम पड़ रहे हैं हमारे देमार में कुछ anticipation आएगा कि यार किस type का question है तो वो anticipation तीन levels में होना चाहिए तो यह मेरा पहला point कि हमें difficulty level anticipate करना आना चाहिए question का हमारे साब से फिर second point कि numerical value जो questions होते है जिनका answer numerical answer होता है वो comparatively easy होते है objective question से इसका possible reason क्या है? क्योंकि numerical value में guessing work नहीं चलता तो क्या तुक्का लगा होगा इसमें? अगर तुक्के से लगा है तो बहुत कम chance है कि तुम्हारा सही होगा तुम्हारा किसी का भी और अगर objective में तुक्का लगा दिया तो 25% chance है किसे ही होगा 25% बहुत बड़ा chance होता है as compared to इसमें तो लगवक 0% chance है इसलिए इन्होंने रखे हैं ताकि accurately ही solve कर पाए कोई तो comparatively यह easy होते है लेकिन इसके लिए one time accuracy चाहिए क्यों one time accuracy चाहिए कि जैसे objective question में हमने solve किया कुछ और वहाँ पर कुछ answer आगया मालो 15 और option में नहीं है 15 तो हमें एक checkpoint में जाएगा यार कुछ गलती कर दी हमने और फिर तुरंट उसको अपन rectify कर सकते हैं लेकिन numerical value में checkpoint नहीं है कुछ check mark नहीं है कि कुछ options available हो हमेरे पास तो वहाँ पर वो बोले कि यार मतलब 15 आया मालो answer तो हमेरे पास कोई check mark नहीं है कि 15 यह answer है कि नहीं इसका मतलब numerical value questions करने के लिए हमें तो accuracy चाहिए और fresh mind चाहिए और patience के साथ करना पड़ेगा इसा फूंक फूंक के और यह शुरुआत में जब हम paper attempt करते हैं तो वहाँ speed थोड़ी slow होती है comparatively तो इसलिए इसको slowly solve करना है और patiently solve करना है इसलिए हमें पहले 40 minute integer type या numerical type question attempt करने है तो पहले 15 question जो पहले 40 minute जो है वहाँ पे पूरे 15 numerical type question solve करना है 15 कैसे हो गए है पांच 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 तीनों subject के तो जैसे पहले subject में पहला हो सकता है maths आजाए पहला तो maths में कौन से number का question होगा जो numerical type होगा तो दिमाग में से इसे बिठा के चलो 20 तो object है 21 से लेके 25 तक numerical तो सबसे पहला attack होना चाहिए तो हाँ to be attempted by me 21, 22, 23, 24, 25 ये 5 question उसके बाद 51, 52, 53, 54, 55 ये 5 question उसके बाद 71, 72, 73, 74, 75 ये 5 question तो ये 15 question तो में 40 मिनिट में निप्टाने और of course chemistry के करने में थोड़ा कम time लगेगा maths के करने में थोड़ा जादा time लगेगा तो ये 40 मिनिट distribute होना चाहिए तो ऐसा नहीं होगा क्यों नहीं होगा क्योंकि ये हो सकता है कि 5 question में 5 मिनिट ही लगें chemistry के लेकिन वहाँ पे जादा लग जाए maths के 5 question करने में तो ये इन 15 question को एक ही type के question माना हो और इने 40 मिनिट में solve करना है पहले 40 मिनिट में कि फिर आजाते हैं अपन तीसरे पॉइंट पर तो पहला पॉइंट हो गया difficulty level से related दूसरा पॉइंट हो गया कि इंटीजर वैल्यू हमें पहले solve करना है numerical value question और तीसरा हो गया order of attempting तो अब order of attempting में तुम्हें बताता हूं कि जैसे हमारे पास ऐसा situation है कि यार कुछ लोगों का maths मतलब physics और chemistry में compare किया जाए तो कुछ लोगों का physics जादे scoring है कुछ लोगों का chemistry जादे scoring है और कुछ लोगों का दोनों scoring है तो उनके लिए मैं पहला order बता रहा हूं अगर physics scoring है irrespective of chemistry scoring है या नहीं तो तुम्हें पहले 40 minute तो no doubt integer value question करने अगले 40 minute physics के question करने objective जो बच जाएंगे फिर अगले 40 minute maths के objective question करने जो बच जाएंगे फिर अगले 30 minute chemistry करने और उसके बाद 30 minute बचेंगे finally तो वहाँ पर तुम level 2 के जो question तुम mark करते के छोड़ते हुए आ रहे हो उनको time देना है आखरी के 10 minute यह पहला order है जिसमें physics scoring है जिन बच्चों का उनके लिए यह बात हुई जिन बच्चों के लिए physics scoring नहीं है ना irrespective of chemistry scoring है या नहीं of course chemistry scoring होगा अगर physics scoring नहीं है तो पहले 40 minute तो numerical value करने है वहाँ तो कोई बात ही नहीं है लेकिन second order में जिनका physics scoring नहीं है उन्हें पहले chemistry attempt करना है पहले 40 minute तो integer type attempt होगए फिर next 30 minute उन्हें chemistry attempt करना है फिर next 40 minute maths attempt करना है और फिर next 40 minute physics attempt करना है और जो आखरी 30 minute बच्जा है वहाँ पर level 2 के questions पर वहाँ पर जाना है तो हमेशा हमें क्या बात इस conclusion से मतलब क्या-क्या बातें याद रख लेनी है कि paper करते time हमें सबसे पहले 40 minute numerical value कोईशन सॉल्व करने है और इस anticipation मिलना चाहिए इतना हमें अपना दिमाग को strong करना है और उसके बाद जैसे जो भी time तुमने allot किया है उससे आगे दी निकलने जैसे first 40 minute अगर तुमने allot किया integer type करने के और तुम्हारे integer type नहीं हुए पहले 40 minute में तो छोड़ दो ठीक है ऐसा नहीं कि 40 minute को तुम extend करके 50 minute कर दो नहीं क्यों क्योंकि फिर आगे का time कम पड़ जाएगा जैसे तुमने पहले 40 minute integer type किया हो गया उसके बाद तुमने 30 minute अपना set करके रखाए कि chemistry करना है तो अगले 30 minute में chemistry नहीं हुआ पूरा और थोड़ा सा आगे निकलना 30 minute पे तुम्हें stop हो जाना है तुम्हें late नहीं होना है अपने हर specific subject या specific section पे जो तुमने time alert किया है उससे late नहीं होना है जल्दी हो जाए चलेगा late नहीं होना है कभी भी नहीं होना है ठीक है और never get stuck at a particular question कभी भी एक particular question में stuck मत हो ऐसा तुम्हें feel हो कि भाई हम मैं तो इसमें उलज रहा हूँ एक minute भी ऐसा लगे ना कि हम वेस्ट कर दिया हमने छोड़ दो उस question को बिल्कुल भी attach मत हो बिल्कुल मत सोचो कि इसको तो करके रहूँगा क्योंकि हर चाए ये अंधेर नगरी है अंधेर नगरी चौपट राजा उनर दिखाने का कोई मतलब नहीं है एक्जाम में हमें बास्केट में अपने चार नंबर इकटे करने है चाए वो easy तरीके से है चाए वो tough तरीके से है और easy तरीके से आएंगे तो ज़्यादा maximize होगा score तो कभी भी किसी भी question में नहीं अटकने level 3 जैसे तुमने सोचा कि यह मेरे से नहीं होगा level 3 का question आगया यह उसको छोड़ दो without getting attached क्योंकि हमें अगर हमने 50% question कर लिए 50% question भी अगर कर लिए तो हमारे आधे mark secure हो जाते है वहाँ पर और अगर हमने ऐसे tough question में time लगा के waste कर दिया तो हमारे जो easy question करने का time था वो चला जाएगा तो पूरा दिक्कत हो जाएगी and second never attempt maths at last maths कभी last में attempt मत करो maths middle में attempt करो maths अगर तुम्हें last में attempt करने गए तो जल्दवाजी में maths के question नहीं हो पाएगे generally मेरा personal personal view यह है कि अगर तुम्हारा थोड़ा सा time limit ऐसा लग रहा है कि वो अतना तेज नहीं भाग सकता इसका मतलब maths आखरी में करना ही नहीं है nervousness जब तुम्हारा दिमाग एकदम तेजी से भाग रहा है बहुत nervous हो रहा है तुम inorganic question एकदम accurately साही कर सकते हो लेकिन maths के कभी नहीं कर सकते तो maths में maths को आखरी में करने का पाप हमें कभी नहीं करना है तो अगर मैं summarize करूं तो मैंने तीन points बता है कौन-कौन से तीन points है पहला कि difficulty level anticipate करना है तुम्हें reading करते time ही पढ़ते time ही difficulty level तुम्हारे सामने आ जाना चाहिए और level 1 का question है यानि कि देखा भी है यह तो होगा ही नहीं यह तो अपने बसके बाहर है छोड़ दो उसे बिलकुल मत मार्क लागा तो तुम्हें question ही नहीं तुम्हारे लिए यह पहला point दूसरा point numerical value question शुरू मैं attempt करने है और तीसरा मैंने order का बताया है तो इस बात को ध्यान में रखते हुए तुम आगे के paper अपने attempt करना और इस चीज़ को और rectify करना और मेरे को और feedback देना कि क्या तुम इससे तुम्हारा improve हो रहा है और मुझे उम्मेद है कि इससे improve होगा क्योंकि time management बहुत important चीज़ है और यह जो strategy है यह time management की strategy ही है कि हम अपने जो हमें आता है उसको harness कर पाएं उस limited time में तो question से attach होने के बिल्कुल जरूत नहीं है और हमें यह उद्देश है हमारा कि हमें 4 marks लेने उस question में से और negative नहीं करना है यह भी उद्देश है और अपनी accuracy वगएरा देखो तुम अगर जैसे तुम्हें लग रहा है कि यह जो भी तुक्के मारते हो गलती निकलते हैं हमेशा तो तुक्के मारना अवाइट करो लेकिन ऐसा लग रहा है कि दस मैंसे तुम्हारे चार तुक्के से हो जाते हैं तो फिफर चलने दो और एक और important बात कि पेपर का feedback बहुत important है कि जैसे ही जिस भी question में तुम उलज रहे हो बहुत सारे ऐसे questions होंगे जो तुम मिला गया यह तो हम एकदम सही सोच रहते हैं मतलब क्या गलती होगी कि यह answer गलत हो गया तो ऐसे questions में जो तुम्हारा theory हिट हो रही है कि यह कोई चीज़ इसकेप हो गई है या यह चीज़ और पता चल जाए तो अपने notes में से on the spot उसी दिन revise कर लो particular उसी दिन तुम उसको revise करके खतम करो इस तरीके से तुम्हारा पूरा revision भी circular उसमें चलता रहेगा डेली एक paper करने का target बनाओ तीन घंटा तुम्हें निकालना पड़ेगा बहुत important है इस प्रेस्पेक्टेव कि तुम्हारे प्रेक्टिकल चल रहें स्कूल में जो भी जैसा भी चल रहा है अभी तुम्हें तीन घंटे निकालना है एक paper करने के लिए और एक घंटा निकालना है ताकि तुम इसमें analyze कर सको कि भाई जो भी रेक्टिफिकेशन जरूरत है यह मेरे को नहीं बना कि यह मेरा slip हो गया यह logic आता तो था लेकिन उसको तुरन देख लो बिल्कुल ऐसे मत देखो कि आप next paper में देखेंगे next paper से कर लेंगे एक घंटा feedback के लिए solution मत देखो feedback मत अ अंदर अराम से बैठ जाओ और सोचो कि भाई क्या चीज उलज गी थी अपने दिमाग से सोचो paper को बलेट नहीं की जरूत नहीं paper देने के बाद paper देते time ही तुम्हें कुसी चीज में struck हो रहे होगे उस consciousness को याद रखो बस क्यार किधर struck हो रहे था मैं यह हो रही थी मैं और उसके बाद उसे on the spot देखके उसी दिन खतम कर दो कि हावी अब ऐसा आएगा ऐसी चीज में नहीं उलजूंगी मैं इसके बाद ठीक है तो यह मुझे बहुत importantly तुम्हें कहना था और इस तरीके से तुम अपना एक particular strategy डवलप करते हुए सारे papers देते जाओ ठीक है थैंक्यू वेरी मच्च